राम राम सखियों, शीतला माता के संदर्भ में अनेक कथाएं प्रचलित है। एक कथा के अनुसार एक दिन माता ने सोचा कि धरती पर चलकर देखे कि उनकी पूजा कौन कौन करता है। माता एक बुढ़िया का रूप धारण कर राजस्थान के डूंगरी गांव में गई। माता जब गांव में जा रही थी तभी ऊपर से किसी ने चावल का उबला हुआ पानी डाल दिया। माता के पूरे शरीर में छाले हो गए और पूरे शरीर में जलन होने लगी। माता दर्द से कराहते हुए गांव में सभी से सहायता मांगने लगी, लेकिन किसी ने भी उनकी नहीं सुनी। गांव में कुम्हार के परिवार के एक महिला ने जब देखा कि बुढ़िया दर्द से कराह रही है तो उसने माता को बुलाकर घर पर बिठाया और बहुत सारा ठंडा जल माता के ऊपर डाला। ठंडे जल से माता के उन छालों की पीड़ा में काफ़ी राहत महसूस हुई। फिर कुम्हारिन महिला ने माता से कहा, माता मेरे पास रात के दही और राबड़ी है, आप इनको खाएं। रात के रखे दही और ज्वार की राबड़ी खाकर माता के शरीर को माता के शरीर को काफ़ी ठंडक मिली। कुम्हारिन ने माता को कहा, माता मैं आपके बाल बिखरे हैं, इनको गूंथ देती हूँ। वो जब बाल बनाने लगी तो बालों के नीचे छुपी तीसरी आँख को देखकर डर के भागने लगी। तभी माता ने कहा, बेटी डरो मत, मैं शीतला माता हूँ और मैं धरती पर यह देखने आई कि मेरी पूजा कौन करता है। फिर माता असली रूप में आ गई। कुम्हारिन महिला ने शीतला माता को देखकर भाव विभोर हो गई। उसने माता से कहा, माता मैं तो बहुत गरीब हूँ, आपको कहाँ बिठाऊँ, मेरे पास तो आसन भी नहीं है। माता ने मुस्कुराकर कुम्हारिन के से कहा और गधे पर जाकर बैठ गई और झाड़ू से कुम्हारिन के घर की सफाई कर डलिया में डालकर उसकी गरीबी को बाहर फेंक दिया। माता ने कुम्हारिन की श्रद्धा भाव से खुश होकर वर मांगने को कहा। कुम्हारिन ने हाथ जोड़कर कहा, माता आप वर देना चाहती है तो हमारे डूंगरी गांव में ही निवास करें और जो भी इंसान आपकी श्रद्धा भाव से सप्तमी और अष्टमी को पूजा करे और व्रत रखे तथा आपका आपको ठंडा व्यंजन भोग लगाए, उनकी गरीबी ऐसे ही दूर करे। पूजा करने वाली महिला को अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद दे। माता शीतला ने कहा, बेटी ऐसा ही होगा, और कहा कि मेरी पूजा का मुख्य अधिकार कुम्हार को ही होगा। तभी से यही परंपरा चली आ रही है। डूंगरी गांव का नाम अब शील की डूंगरी नाम से प्रचलित है, जहां माता शीतला का भव्य मंदिर बना हुआ है। खोटी की खरी, अधूरी की पूरी।